Good morning members, Balkrishna industries को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। इसके अंदर ऑलरेडी हमारी पोजीशन चल रही है 1990.50 पर एंड 1990.50 पर यहाँ पर जब जैसे ही इस वाली कैंडल की क्लोजिंग हुई है दस बजकर पचास मिनट की, इसके अप साइड में ये एंट्री ले ली थी। तो प्राइस में जो ऑर्डर्स थे काफ़ी जल्दी ऑर्डर्स मिल गए थे। 1990.50 पर नहीं, थोड़ा सा शायद ऊपर नीचे ऑर्डर फ्लो है। उन्नीस सौ नब्बे रुपये छियालीस पैसे पर देखिए ऑर्डर मिला है, पैंतालीस के आसपास। उन्नीस सौ नब्बे पॉइंट पैंतालीस थोड़ा सा नीचे ही है। इस रेंज पर सारे ऑर्डर्स हमारे एक्टिवेट हुए थे। अभी इसके पीछे का क्या मतलब, क्यों हमने बालकृष्णा इंडस्ट्रीज़ को ट्रेड किया, कैसे ट्रेड किया, एनालिसिस क्या है ओवरऑल, एज यूजुअल जैसे हर बार करते हैं वही एनालिसिस हम लोग सेम आज के दिन करेंगे। एंड इस वक्त का अपना कुछ जो प्रॉफिट चल रहा है सिक्स थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज़ के आसपास का प्रॉफिट चल रहा है। एंड ऑर्डर जब से एग्जीक्यूट किया तब से इसके अंदर एक मूवमेंट अप साइड की तरफ ही आ रही है, बिकॉज ये जो गिरावट थी ये काफ़ी हैवी volume के साथ प्राइस की गिरावट थी। और प्राइस ने बालकृष्णा इंडस्ट्रीज जब कल के दिन बंद हुआ था तो ये वाली जो हमारी कैंडल थी दो बजकर पाँच मिनट की कैंडल जो आप देख रहे हो, देखिए ये सबसे ज़्यादा volume कल के सेशन की इसके अंदर आई थी। और उसके बाद में प्राइस ने जैसे एक हाई लगाया वहां से प्राइस फिर मेरा सीधे नीचे की तरफ गिर गया था। मतलब ग्रीन वाली कैंडल का हाई एंड ये लो, यहाँ से प्राइस मेरा सीधे नीचे की तरफ गिर गया था। इस हाई volume के बाद में प्राइस ज़्यादा मूव नहीं कर पाया था। और आज देखिए प्राइस ने क्या किया, इस रेंज का हाई अप साइड की तरफ ब्रेक किया। वेट कर रहे थे हम कि प्राइस अपनी इस रेंज को ब्रेक करे एटलीस्ट। देखिए ब्रेकआउट के बाद में वापस प्राइस मेरा नीचे आया और मॉर्निंग के जो सपोर्ट्स थे यहाँ से प्राइस मेरा सपोर्ट लेकर के अप साइड की तरफ निकल। इस कैंडल की क्लोजिंग के बाद हमने यहाँ से बाइंग कर लिया। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशंस लग रहे होंगे, देखिए इसको ईजी करते हैं। देखिए जितनी भी मार्किंग्स हैं इनको हम डिलीट करते हैं पहले, ये एंड डिलीट, वॉल्यूम्स को कर दीजिए ऑफ। सिंपली हमें जाना है डेली टाइम फ्रेम पर और यहाँ पर आप देखोगे एक कैंडल है जो कि पूरे इस ट्रेंड के दौरान बालकृष्णा क्या कर रहा है, गिर रहा है। एक इसका जो बेसिक ट्रेंड है ये डाउन में है, कहां तक, इस एक ग्रीन कैंडल के लो तक, मतलब सेवेंथ ऑफ मार्च का जो लो लगा यहां तक प्राइस मेरा गिरा है। पूरे मूवमेंट के दौरान एक जो सबसे हाई कैंडल बनी है, हाई इन द सेंस कि जिस कैंडल के अंदर मूव सबसे बड़े हुए हैं उस कैंडल को हम लोग देखेंगे। यहां पर वो कैंडल कौन सी है, ये वाली कैंडल सबसे अलग ये कैंडल दिख रही है हमको। देखिए पूरे स्ट्रक्चर के दौरान, पूरे डाउन साइड के मूव के दौरान ये एक इकलौती ऐसी कैंडल है जो कि अलग से हमको शो हो रही है। आप एक काम करिए, हम लोग इसका लो मार्क कर लेते हैं एंड लो मार्किंग्स के बाद में ये नीचे के मूव्स भूल जाइए, मतलब डाउन साइड के हुए तो चलिए ठीक है हो गया। यहाँ से हमको प्राइस को एनालाइज करना है बिकॉज हायर टाइम फ्रेम पर ये मेरी आज की एक इंपॉर्टेंट कैंडल है। क्या लॉजिक है इसको लेने के पीछे का, क्यों हमने इस कैंडल को सिलेक्ट किया, क्यों यही मेरी इंपॉर्टेंट कैंडल है, इसके ऊपर डिस्कशन नहीं करते हुए इस इंपॉर्टेंट कैंडल के थ्रू प्राइस को मैं रीड कैसे करना है इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। देखिए ये सिक्सटीन ऑफ फरवरी की कैंडल, जैसा भी हमने बताया कि सबसे हाई वॉलेटाइल कैंडल है, सबसे ज्यादा मूव इसके अंदर हुआ है। ब्लैक कैंडल के नीचे प्राइस ने क्लोजिंग करने की कोशिश की थी, मतलब इस कैंडल के लो को ब्रेक करने की कोशिश की, बट प्राइस मेरा देखिए क्लोज नहीं हो पाया और अगेन नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में ये प्राइस मेरा अप साइड की तरफ चला गया। इतनी स्पीड से बालकृष्णा को हम लोग देख रहे हैं ना कितनी स्पीड से नीचे गिर रहा है। सिक्सटीन्थ की कैंडल के अंदर मूवमेंट कितना बड़ा है और उसके अगले ही दिन प्राइस मेरा रिट्रेस हो गया। मतलब सिक्सटीन्थ की कैंडल को, सिक्सटीन्थ ऑफ फरवरी की कैंडल का लो ब्रेक करने की कोशिश की गई, बट प्राइस मेरा अप साइड की तरफ चला गया। अब एटीन्थ ऑफ फरवरी को प्राइस ने क्लोजिंग की एंड क्लोजिंग के बाद में वापस प्राइस मेरा नीचे गिर गया। क्या ये हम मान सकते हैं कि one double nine point one double nine five एक सपोर्ट है? अब अगर ये है तो आने वाले सेशंस में इस एक रेंज के पास में आपको एक्टिविटीज शो करेगी मार्केट। ये हर बार होगा। अगर कोई एक रेंज आपकी इंपॉर्टेंट है तो वहां पर आपको अप डाउन्स दिखेंगे, प्राइस के अप डाउन्स दिखेंगे दिखेंगे। अब यहां पर देखिए क्या हुआ, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, ये चार कैंडल्स के मूव हमको वन डबल नाइन फाइव के पास से ही दिख रहे हैं। ये वाला जो ट्रेडिंग सेशन था इसके बाद से प्राइस ने यहां पर एक गैप अप ओपनिंग दी। अब प्राइस देखिए डाउन से अप साइड की तरफ तो जा रहा है, एक स्ट्रॉन्ग मूवमेंट आपको दिख रहा होगा ना, और यहां पर जाते ही जैसे ही प्राइस अपने रेजिस्टेंस पर पहुंचा वन डबल नाइन फाइव पर, देखिए इसने क्या किया, एक गैप अप ओपनिंग दी। इसको समझने की कोशिश कीजिएगा थोड़ा सा। यहां पर एक गैप अप ओपनिंग दी, अगर ये स्ट्रॉन्ग था तो ऊपर निकल जाता ना, बट प्राइस मेरा नीचे गिर गया और तब से प्राइस मेरा नीचे है। प्रीवियस टू प्रीवियस डे के सेशन में भी, प्रीवियस सेशन में भी, और आज मार्केट ने क्या किया है, वन डबल नाइन फाइव के ऊपर ये सस्टेन होने की कोशिश कर रहा है। अब हम आपको एक बात बताते हैं, जैसे फोर्टीन्थ ऑफ फरवरी को कल मार्केट में क्लोज होते होते वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए थे। अब ये वाली जो कैंडल जिसने गैप अप ओपनिंग दी थी, जिसके अंदर संभावनाएं थी कि प्राइस अप साइड की तरफ मूव करता तो चला जाएगा, बट प्राइस यहां से गिर गया। हम ये बात जानते हैं कि प्राइस जब अप साइड की तरफ मूव उसको करना होता है तो वो रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट्स करता है, और गिरना होगा तो सपोर्ट्स के ब्रेकआउट करेगा, गिरेगा, ब्रेकआउट करेगा, गिरेगा। इतनी चीज़ें सिंपल है, सभी लोगों को मालूम है। अब इसका क्या हो सकता है कि एक रेजिस्टेंस पर पहुंच करके मार्केट मेरी नीचे गिर गई, सिंपल है। हमें क्या करना है, अगर ये नीचे की तरफ गिरी है तो कहीं ना कहीं तो इसने कुछ स्विंग बनाए होंगे जहां से ये नीचे गिरी, या फिर कहीं ना कहीं सपोर्ट्स बनाए होंगे जिनको ब्रेक करके मार्केट नीचे गिरी है। जब आप लोअर टाइम फ्रेम पर टेंथ ऑफ मार्च की कैंडल को रीड करोगे ना तो आपको सिग्निफिकेशंस दिख जाएंगे, स्विंग दिखेंगे, स्विंग हाइज दिखेंगे जहां से मार्केट मेरी पलट गई थी, नीचे गिरी थी और पूरे दिन गिरती रही थी। हम लोगों ने हायर टाइम फ्रेम पर अभी तक क्या समझा कि one double nine five is a signification area, बहुत इंपॉर्टेंट जोन है हमारा, और प्रीवियस जो इंपॉर्टेंट कैंडल है यहीं पर सारी की सारी एक्टिविटीज हो रही है। क्लियर? वीडियो अगर समझने में प्रॉब्लम हो रही तो आप एक दो बार इसको रिवाइंड कर करके देखिए। अगर आप समझना चाहते हो तो, टाइम पास कर रहे हो तो, तो कोई बात नहीं, आप स्किप कर करके भी देखोगे तो भी कुछ इशू पड़ने वाला है नहीं, कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। अगर समझना है तो दो तीन बार इसको आप देखोगे ना तो बहुत सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी आपको, बहुत सारी चीज़ें समझ में आएंगी। कुछ आपको डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, उसका रिप्लाई करेंगे। वीडियो को जिस एफर्ट के साथ और जिस तरह से हम बना रहे हैं ना, हम कोशिश ये करते हैं कि आपको कोई डाउट ना हो। तो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा एंड अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करने की कोशिश कीजिएगा। अब देखिए हायर टाइम फ्रेम कंप्लीट होता है, वापस चलते हैं लोअर टाइम फ्रेम पर।
अब लोअर टाइम फ्रेम के अंदर आज की एक्टिविटी छोड़ दीजिए, आज जो किया मार्केट ने, हम लोग उस एक इस वाली कैंडल को देखेंगे। यहां पर मार्केट नीचे आ गई थी ना मेरी, टेंथ ऑफ मार्च को उस एक कैंडल के ऊपर देखिए, यहां पर क्लोजिंग और ये ओपनिंग, ये गैप अप ओपनिंग, प्राइस नीचे गिर गया। अगेन यहां पर एक स्विंग लगा था और प्राइस वापस से मेरा नीचे चला गया था। यानी टेंथ को जो मार्केट हमारी गिरी है वो इस एक स्विंग पॉइंट से गिरी है। आप एक काम करो, इस स्विंग को मार्क कर लो। हायर टाइम फ्रेम पर देख रहे हैं कि एक रेंज हमने वन डबल नाइन फाइव की रखी और अब हम इस स्विंग को देख लेंगे। यहां से मार्केट नीचे गिर गई थी और फिर प्रीवियस टू प्रीवियस डे का ट्रेडिंग सेशन और कल का ट्रेडिंग सेशन मार्केट नीचे ही रही है। बट कल क्या हुआ था, जब मार्केट हमारी उस रेंज को टच करती तो इसने अपने अंदर के वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट कर दिए थे। यहां पर देखिए दो बजकर पांच मिनट में वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, उसके बाद में तीन बजकर पंद्रह मिनट पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट। आज नौ बजकर बीस मिनट की कैंडल, इसको समझिएगा, ये हमारा आज का चार्ट है। वॉल्यूम्स को ऑफ करिए पहले, ये मेरा रेजिस्टेंस पॉइंट है ना। अभी इन रेजिस्टेंस के पास से एक स्विंग ये, एक स्विंग ये, नौ बजकर पंद्रह मिनट का हाई, नौ बजकर बीस मिनट की कैंडल ने ब्रेक किया और यहां पर एक लो लगा, हाई और एक लो। इतनी चीज समझ में, आज मार्केट अपने हाइस को ब्रेक कर रही है और कल का स्विंग भी ब्रेक कर दिया। डेली टाइम फ्रेम पर हमने देखा कि प्राइस ने अपने रेजिस्टेंस ब्रेक किया है। लोअर टाइम फ्रेम पर हम आकर के देख रहे हैं कि प्राइस ने कल का स्विंग ब्रेक किया है मेरा, ये वाला। आज की नाइन फिफ्टीन की कैंडल का हाई ब्रेक कर दिया, स्ट्रॉन्ग। अब, अब हमें यह देखना है कि क्या प्राइस अपने आज के लोज ब्रेक कर रही है। बहुत सिंपल है, जैसे कि सबसे पहला डे का जो सबसे फर्स्ट लो लगा वो कहां पर लगा, एक ये हाई और ये लो, हाई अगेन लो। अब यहां पर जो मेरा लो लगा वो इस वाले पॉइंट पर लगा। हम लोग एक काम करते हैं, इसका कलर चेंज करते हैं, लाइन को थोड़ा सा डार्क कर लेते हैं। अब देखिए प्राइस ने क्या किया है, मेरे जितने भी स्विंग्स हैं इनके ऊपर जाकर के क्लोजिंग दे दी। मतलब अभी तक क्या हो रहा था कि प्राइस ने विक बनाई थी, कोई एक स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग नहीं दी थी, बट हाँ विक बना रहा था ये। देखिए विक बनाई, विक बनाई और अब इसने क्लोजिंग कर दी, यहां पर भी क्लोजिंग कर दी। और प्राइस रिट्रेस होने के लिए अभी देखिए एक वन परसेंट की कैंडल आपको दिखेगी, ये वाली, ये पॉइंट आप देख रहे हैं। और ये कैंडल कहां तक गिरी है, मॉर्निंग के लोस तक। प्राइस ने अपने लोस को किस तरह से प्रोटेक्ट किया है ये देखिए, और हाइस को मॉर्निंग से ही ब्रेक कर रहा है। अभी इस एक कैंडल के ब्रेक हो जाने के बाद में, मतलब यहां तक प्राइस के सपोर्ट लेने के बाद में, जैसे ही पहली ग्रीन कैंडल फॉर्म हुई है, हमने इसके ग्रीन कैंडल के फॉर्म होने के बाद में जो भी हमको एंट्री पॉइंट मिला वहां पर हमने अपनी एंट्री ले ली। तो उन्नीस सौ नब्बे रुपये पचास पैसे पैंतालीस पैसे पर कुछ अपनी एंट्री हम लोगों ने यहाँ पर ली अपनी, उन्नीस सौ नब्बे पॉइंट पचास पैंतालीस मतलब हाँ पैंतालीस, ये अपना एंट्री का पॉइंट बना। मतलब प्राइस के रिट्रेसमेंट के बाद जो ग्रीन कैंडल बनी यहाँ पर एंट्री हो गई थी। अब देखिए स्टॉप लॉस लगाने के लिए हम लोग किस एक पॉइंट का यूज कर सकते हैं, उन्नीस सौ नब्बे के नीचे उन्नीस सौ बयासी, ये एक पॉइंट बन सकता है मेरा स्टॉप लॉस का। लेकिन हम जानते हैं कि यहाँ पर जो एक सही स्टॉप लॉस या फिर एक सेफ स्टॉप लॉस अगर हम देख रहे हैं तो ये वाली जो मेरी कैंडल है ना, नौ बजकर चालीस मिनट की कैंडल, इसके नीचे भी हम लोग अपना स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, बिकॉज ये भी एक स्विंग है। अब अगर मार्केट को नीचे गिरना है ना तो अपने इस स्विंग को ये प्रोटेक्ट करने की कोशिश करेगी, बट थोड़ा सा हम बफर देंगे एंड जो स्टॉप लॉसेस वगैरह हैं कुछ इस एक पॉइंट पर रखने की कोशिश करेंगे, मतलब इस वाले स्विंग के नीचे अपना स्टॉप लॉस रखेंगे। इस रेंज को कर देते हैं डिलीट। एक एक लाइन जो अभी हमने ड्रॉ की है एक इंपॉर्टेंट लाइन है, अगर मिस करते हो आप तो पूरी की पूरी स्टडी को मिस कर दोगे। ये कोई भी किसी तरह का ऑप्शन फ्यूचर ट्रेड नहीं है कि हमने कुछ भी किया इसमें, आपने लॉट बाई कर दी, जितना मन हुआ बाई कर दिया, जितना मन हुआ सेल कर दिया, ना ही यहाँ पर किसी इंडिकेटर का यूज हो रहा। बहुत फोकस के साथ इंटेलिजेंस को ऑन रखते हुए सारे एनालिसिस आपको करनी है। हमें मनी मैनेजमेंट को हमेशा सबसे ऊपर रखना है, रिस्क मैनेजमेंट को हमेशा सबसे ऊपर रखना है। देख लो वीडियो को स्किप कर करके आप देखोगे ना, आपको समझ में आ जाएगा, हाँ ये प्रॉफिट क्या चल रहा है, तीन प्रॉफिट चल रहा है, चलो स्किप कर दिया, लास्ट तक चले गए, क्या प्रॉफिट बुक किया, लॉस बुक किया, ये सब देख लिया। इंपॉर्टेंट ये लॉस और प्रॉफिट नहीं है, ये तो होता रहेगा। ये जो डे बाय डे हम आपके साथ एनालिसिस शेयर कर रहे हैं, इस एनालिसिस को देखने से होगा आपका फायदा। जब आप देखोगे ना तो डे बाय डे आपको क्या होगा, थोड़ा थोड़ा कॉन्फिडेंस आएगा। अचानक से इतनी ज़्यादा नहीं, धीरे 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 जब आप प्रैक्टिस करोगे ना, कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा, उससे स्टडी में इंप्रूवमेंट आएगी। ये जितनी भी मेरा एफर्ट है, जितनी भी हमारी मेहनत है, ये सारी इसीलिए है ताकि आप जब प्राइस को ट्रेड करने जाओ तो कम से कम आपका लॉस कम हो, कम से कम आप अपने लॉस को बचा सको, प्रोटेक्ट कर सको। प्रॉफिट धीरे धीरे होगा, मार्केट में आप हो, लॉस नहीं होगा तो दूसरी ची-, दूसरा पॉइंट क्या होता है, प्रॉफिट, प्रॉफिट बनना शुरू होगा, बट प्रोसेस को पूरी तरह से फॉलो करना होगा। ये रेंजेस समझ में आई। अब यहाँ पर देखिए इन पॉइंट्स को हम लोग डिलीट करते हैं। स्टॉप लॉस की लाइन है एंड इस रेंज को डिलीट कर देते हैं। एंट्री का पॉइंट ये है एंड टारगेट जो, अ, ऑर्डर बुक देख लेते हैं यहाँ से एक बार। ऑर्डर बुक में देखिए चार सौ क्वांटिटीज का ऑर्डर में एग्जीक्यूट किया है। उन्नीस सौ नब्बे रुपये छियालीस पैसे पर अपना ऑर्डर एग्जीक्यूट है। उन्नीस सौ नब्बे साठ पर लगाया था और छियालीस पर मिला है थोड़ा सा, क्योंकि आज जो भी ऑर्डर हमको मिला वहीं पर हमने ले लिया है। एक एग्रेसिव एंट्री थी हमारी। एंड स्टॉप लॉस उन्नीस सौ चौरासी पॉइंट पैंसठ पर अपना स्टॉप लॉस लगाया हुआ है। उन्नीस सौ चौरासी पॉइंट पैंसठ, हाँ ठीक है, उन्नीस सौ चौरासी पैंसठ पर मेरा स्टॉप लॉस है। एंड इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है फोर थाउजेंड वन हंड्रेड के करीब रन हो रहा है। एंड स्टॉप लॉस का एरिया एंड टारगेट्स के लिए हम लोग दो हज़ार बीस सिंपल टारगेट के लिए हम इस रेंज का यूज़ करेंगे। मूवमेंट अभी समय अपने पास काफ़ी है, बिकॉज ये वाली जो कैंडल बन रही है ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट की कैंडल है, तो पूरा का पूरा एक, उम, सेकंड हाफ बचा हुआ है। मूवमेंट के चांसेस आर वेरी हाई कि यहाँ पर प्राइसेस के मूवमेंट हो सकते हैं। प्राइस अगर अप साइड की तरफ ब्रेकआउट करता है, मूवमेंट्स अच्छे होते हैं और वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होने लगते हैं तो प्राइस और भी अप साइड की तरफ जाएगा, देखेंगे। बट अगर यहाँ पर हमें एक्टिविटीज़ कुछ सही नहीं लगती तो यहाँ पर अपने प्रॉफिट्स को बुक करने की कोशिश करेंगे। प्राइस जब हमारा इस रेंज पर पहुंचेगा तब हम देखेंगे यहाँ पर वॉल्यूम्स के क्या, अ, ब्रेकआउट्स हो रहे हैं, प्राइसेस के क्या मूवमेंट्स हो रहे हैं। अगर हमें लगेगा कि टारगेट्स को स्ट्रेच करें तो स्ट्रेच करेंगे, अदरवाइज यहाँ पर अपने प्रॉफिट्स को हम बुक करके ट्रेड यहीं पर खत्म कर देंगे। किसी अच्छे मूवमेंट का वेट करते हैं, कोई मूवमेंट होती तो आपको हम इन्फॉर्म करते हैं। तो इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है तीन हज़ार आठ सौ पंद्रह रुपये पैंतालीस पैसे के करीब हम लोग प्रॉफिट में बने हुए हैं इसके अंदर। कोई बड़ा मूवमेंट होता है या हम कोई एक्टिविटी करते हैं तो आपको इन्फॉर्म करते हैं। जैसा हम लोगों ने डिस्कस किया था 2020 के लेवल को प्राइस ने एक बार में ब्रेक कर दिया है। 2020 इस प्राइस को, इस रेंज को प्राइस ने ब्रेक किया और यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स भी ठीक ठाक आ रहे हैं, मतलब वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट लगातार हो रहे हैं और प्रीवियस कुछ सेशंस के volume minimum lower time frame के अंदर जो सेशन बना है उसको प्राइस ने यहाँ पर ब्रेक किया। तो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए और प्राइसेस के ब्रेकआउट हुए, 2020 के ब्रेकआउट हो गए हैं। अभी टारगेट्स को हमने स्ट्रेच कर दिया है 2030 तक, जिसमें से कुछ एक पॉइंट्स अप साइड की मूवमेंट हुए भी हैं। 2020 से लेकर के अप साइड में देखिए 2023 एंड 7 रुपीज़ से लगभग हम अपने टारगेट्स छोड़े हुए हैं। तो, तो इस वक्त का जो हमारा प्रॉफिट है तेरह हज़ार दो सौ पंचानवे, तेरह हज़ार दो सौ पंचानवे रुपये, तेरह हज़ार रुपये, चलिए ठीक है, तेरह हज़ार तीन सौ, <laughs> तेरह हज़ार रुपये से तेरह हज़ार रुपये के लगभग हमारा प्रॉफिट चल रहा है। एंड अभी हम अपनी पोजीशंस को होल्ड करेंगे एंड दो हज़ार तीस रुपये तक हम इसके अंदर वेट करना चाहेंगे। लगभग छः रुपये पचास पैसे का टारगेट हमारा पेंडिंग पड़ा हुआ है। अभी अगर मूव आता है तो यहाँ पर हम बाहर हो जाएंगे पूरी तरह से एंड ऑर्डर अभी लगा करके नहीं रखेंगे, प्राइस उस रेंज पर जाएगा तब हम ऑर्डर लगाएंगे। तो twelve thousand, twelve thousand two hundred rupees तक हम बने हुए हैं इसके अंदर। एंड कोई बड़ा मूव होता है, बड़ा मूव तो एक्चुअली हो चुका है एंड जो हमारे टारगेट्स थे, एक्चुअल टारगेट्स थे, वो अचीव हो चुके हैं। और अब जो हम वेट करें अपने स्ट्रेस्ड टारगेट्स हैं, स्ट्रेस्ड टारगेट्स के लिए हम वेट कर रहे हैं यहाँ पर। सो, चलने देते हैं। प्रॉफिट्स इंक्रीज हुए हैं, चौदह हज़ार के करीब हम लोग प्रॉफिट के अंदर बने हुए हैं, fourteen thousand six hundred and fourteen thousand two hundred, कोई बात नहीं। चलिए अपने टारगेट्स तक हम वेट करेंगे टू थाउजेंड थर्टी रुपीज़ तक। प्राइस जैसे ही उस रेंज तक पहुंचेगा हम यहाँ से चुपचाप बाहर निकल जाएंगे। यहाँ का जो हाई लगा है two zero two nine point nine five है, पाँच पैसे से बचा हुआ है। Traders अपनी डेस्क छोड़कर हमें थोड़ा सा बाहर जाना पड़ा है एंड जिसकी वजह से आज बड़ा नुकसान होते होते बचा। प्राइस में जहाँ से हमें निकलना था डिस्टर्बेंस की वजह से यहाँ से हम बिल्कुल भी अपना ऑर्डर पंच नहीं कर पाए। प्राइस देखिए काफ़ी ऊपर तक चला गया था, हम चाहते तो अपसाइड की तरफ निकल सकते थे, बट इतना बड़ा रिजेक्शन और प्राइस सीधे मेरा गिर गया नीचे। ये तो लक अच्छा था कि प्राइस से हमको निकलने का मौका मिला। इसको एक्चुअली हम अपने मोबाइल डिवाइस से मॉनिटर कर रहे थे लगातार। एंड ये वाला जो प्राइस अपना दस बजकर एक बजकर दस मिनट की जो कैंडल थी, यहाँ पर प्राइस जब वापस रिट्रेस होने के लिए आया तो दो हज़ार चौबीस रुपये पचहत्तर पैसे पर यहाँ से हम बाहर निकल गए थे।
ऑर्डर बुक ओपन करते हैं। देखिए ऑर्डर बुक में सबसे ऊपर का जो ऑर्डर दिख रहा होगा दो हज़ार चौबीस रुपये पचहत्तर पैसे, ये हमारा सेलिंग ऑर्डर था। मतलब डाउन से जब बाई करके अपसाइड की तरफ गए तो वहाँ पर सेल कर दिया था। तो दो हज़ार चौबीस रुपये पचहत्तर पैसे पर जितनी भी क्वान्टिटीज़ थी लगभग चार सौ क्वान्टिटीज सारी की सारी हमने आउट कर दी थी। एंड आज का जो ओवरऑल प्रॉफिट था थर्टीन थाउजेंड प्लस के तेरह हज़ार सात सौ रुपये के आसपास हमारा ऑल अराउंड प्रॉफिट है। सो किस्मत अच्छी थी, लक अच्छा था, वरना आज आया हुआ प्रॉफिट भी सारा का सारा हमारा निकल जाता है। बट जो मूवमेंट थे बालकृष्णा के और जिस तरह से हमने प्राइस को एनालाइज किया था कि अप मूव होने चाहिए, तो वो कहीं ना कहीं पूरे दिन वो अप में ही रहा, भले ही वो साइडवेज हो गया था लास्ट में जाकर के, बट स्ट्रांगली क्लोज वो आज स्ट्रांगली ही हुआ है। तो अगर आप इसको रेंजेस को आप मार्क करोगे, देखोगे, तो इन रेंजेस का यूज़ आप नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में कर सकते हो। तो इन रेंजेस को आप ऑब्जर्व कीजिएगा और जैसा भी होता है हमें अपना फीडबैक दीजिएगा। Thank you and we will meet again.